Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बीस हजार से अधिक आबादी वाले गांवों को मिलेगा छोटे शहर का दर्जा। UP सरकार गांव की बढ़ती आबादी को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। इसके लिए राज्य सरकार बीस हजार से अधिक आबादी वाले गांव को छोटे शहर यानी नगर पंचायत का दर्जा देने का फैसला लिया। इसके लिए जिलाधिकारियों से प्रस्ताव मांगा गया। वर्तमान में नगर निकायों में बाईस फीसदी आबादी रहती है। इस आबादी को बढ़ाकर तीस फीसदी तक करने की तैयारी की जा रही है, जिससे वहां रहने वालों को स्थानीय स्तर पर बेहतर सुविधाओं के साथ रोजगार के संसाधन मिल सके। इसी के आधार पर नई नगर पंचायतें बनाई जा रही हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र पढ़ेंगे आजादी के बाद का समग्र इतिहास। भारत का आधुनिक इतिहास विषय में अब तक जो छात्र देश को स्वतंत्रता मिलने यानी उन्नीस सौ सैंतालीस तक के इतिहास को पढ़ते थे, उसको विस्तार दिया जा रहा है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के स्नातक छात्र अब आजादी के बाद के राजनीतिक घटनाक्रम, आंदोलन, राजनेताओं, साहित्यकारों, संगीतकारों के योगदान से भी रूबरू होंगे। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के मध्यकालीन एवं आधुनिक इतिहास विभाग की ओर से पाठ्यक्रम में अब वर्ष दो हज़ार तक के कालखंड को शामिल किया जाएगा। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में नई शिक्षा नीति के तहत शैक्षिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस से चार वर्षीय स्नातक की पढ़ाई शुरू होगी। Bundelkhand समेत पूरे UP में सुधरेगा भूजल स्तर, योगी सरकार mission mode में। Bundelkhand समेत uttar pradesh के तमाम इलाकों में लगातार गिरता भूजल स्तर चिंता का सबब बना हुआ है, जिसे देखते हुए योगी सरकार ने भूजल स्तर को सुधारने के लिए mission mode में काम करना शुरू कर दिया, जिसके सुखद परिणाम आने वाले कुछ दिनों में परिलक्षित होने लगेंगे। आधिकारिक सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि Bundelkhand जैसे क्षेत्रों में भूजल संकट हमेशा से एक अहम समस्या रही है। राज्य को इस समस्या से निजात दिलाने के लिए uttar pradesh की योगी सरकार निरंतर प्रयासरत है। इस कड़ी में uttar pradesh सरकार ने Bundelkhand क्षेत्र के महोबा, झांसी, Banda, Chitrakoot, हमीरपुर और ललितपुर जिलों के बीस विकास खंड व पश्चिमी uttar pradesh के मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत, मेरठ के छह विकास खंडों समेत कुल छब्बीस विकास खंडों के भूजल प्रबंधन में सुधार लाने के उद्देश्य से चयनित किया है। UP सरकार की सख्ती, मिठाई संग डिब्बा तौलने पर देना पड़ेगा पांच हजार रुपए जुर्माना। योगी आदित्यनाथ सरकार की नजरें घटतौली करने वाले दुकानदारों पर टेढ़ी हैं। मिलावट के बाद UP सरकार अब घटतौली पर अंकुश लगाने के प्रयास में है। सरकार ने सख्त आदेश जारी किया है कि मिठाई तौलते वक्त अगर डिब्बे का वजन उसमें शामिल किया गया और वो पकड़ा जाता है तो उस पर पांच हजार रुपए का जुर्माने का प्रावधान किया गया है। इसकी शिकायत के लिए एक टोल फ्री नंबर भी जारी किया गया है। Commonwealth Games में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों पर धनवर्षा करेगी योगी सरकार। योगी सरकार Commonwealth Games में प्रदेश का मान बढ़ाने वाले पदक वीरों का सम्मान करेगी। नई खेल नीति के तहत प्रदेश सरकार ने स्वर्ण पदक विजेता को एक करोड़ रुपए की राशि देने का ऐलान किया। रजत पदक विजेताओं को पिछहत्तर लाख रुपए और कांस्य पदक विजेताओं को पचास लाख रुपए दिए जाएंगे।
अमृत डोज के लिए हर सप्ताह विशेष अभियान चलाने का दिया निर्देश। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कोविड संक्रमण की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने बूस्टर डोज के लिए विशेष अभियान चलाने का निर्देश दिया। इसके अलावा उन्होंने कई अन्य विषयों पर भी अधिकारियों से चर्चा की। बूस्टर डोज को लेकर सीएम योगी ने बैठक में कहा कि पीएम नरेंद्र modi के मार्गदर्शन में ट्रेस, टेस्ट, ट्रीटमेंट और टीकाकरण की राजनीति के सफल क्रियान्वयन से राज्य में कोविड संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण बना हुआ है। UP में आपदा प्रभावितों के लिए राहत, अब सीधे खाते में रुपए भेजेगी योगी सरकार। योगी सरकार ने आपदा प्रभावित परिवारों को भागदौड़ से बचाने के लिए ई पेमेंट के माध्यम से सीधे उनके खाते में पैसा देने के लिए कहा। राहत आयुक्त रणवीर प्रसाद ने मंडलायुक्तों और जिलाधिकारियों को इस संबंध में निर्देश दे दिया। राज्य सरकार के द्वारा घोषित आपदा से प्रभावित परिवारों को सहायता देने के लिए नौ दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए जिलों को दिए गए। राज्य सरकार ने बेमौसम भारी वर्षा, अतिवृष्टि, आकाशीय बिजली, आंधी तूफान, लू प्रकोप, नाव दुर्घटना, सर्पदंश, सीवर सफाई, गैस रिसाव आपदा घोषित कर रखा है। पूर्वांचल के किसान होंगे आर्थिक समृद्ध, आएगी खुशहाली। इंडो इसराइल के सहयोग से बनने वाले एक्सलेंस सेंटर से Chandauli सहित पूर्वांचल के किसान आर्थिक रूप से समृद्ध और खुशहाल होंगे। माधोपुर में centre of excellence for vegetable का वर्चुअल शिलान्यास करते हुए केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने ये बातें कही। वहीं केंद्रीय मंत्री डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे ने कहा कि कृषि के क्षेत्र में क्रांतिकारी कदम साबित होगा। Chandauli के माधोपुर में इंडो इसराइल के सहयोग से 10 एकड़ में बनने वाले centre of excellence for vegetable का केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने वर्चुअल आधारशिला रखी। दो दिन पश्चिमी UP पर मानसून मेहरबान, पूर्व के इन जिलों में भी बारिश के आसार। मानसूनी हवाएं मध्य UP से एक बार फिर रूठ गईं। ऐसे में दो दिन तक लखनऊ और आसपास बारिश होने की उम्मीदें कम हैं। छिटपुट बादलों की आवाजाही के बीच धूप परेशान कर सकती है। इस बीच हवाएं जरूर तेज चलेंगी। दूसरी ओर Bundelkhand, सोनभद्र, प्रयागराज, Chandauli में इस दौरान बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार मानसूनी ट्रफ लाइन यानी बारिश करने वाले बादलों का झुंड दक्षिण की ओर खिसक गया है। दो दिन तक यही स्थिति बनी रहेगी। इस बीच लखनऊ और आसपास के इलाकों में गर्मी और उमस लोगों को परेशान कर सकती है। सीएम योगी काकोरी के शहीदों को दी श्रद्धांजलि। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को काकोरी के शहीदों को श्रद्धांजलि दी। इस दौरान कहा कि जब जाति, क्षेत्र, भाषा, मजहब के नाम पर बटे होंगे तो ये हमारी ताकत को कमजोर करेगा, देश को कमजोर करेगा। बाजनगर स्थित काकोरी स्मृति स्थल पर क्रांतिकारियों श्रद्धांजलि देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि uttar pradesh के हम लोग सौभाग्यशाली हैं। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम समर की भूमि uttar pradesh रही, चाहे वो मंगल पांडे की ओर से जलाई गई क्रांति की चिंगारी हो या झांसी की रानी का उद्घोष कि मैं झांसी कभी नहीं दूंगी। तबादला चाहने वाले शिक्षकों को झटका, नई नियुक्तियों तक अंतः जनपदीय स्थानांतरण पर लगी रोक। शिक्षकों के जिले के अंदर तबादलों में अभी थोड़ा समय लगेगा। इससे पहले अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के चार हजार शिक्षकों को तैनाती के बाद ही तबादले की वेबसाइट खोली जाएगी। स्कूल में जिस शिक्षक की वजह से आरटी का मानक गड़बड़ हुआ होगा उसे ही तबादले के लिए चुना जाएगा। शिक्षकों के जिले के अंदर तबादले किए जाने हैं। ये चार हजार शिक्षक अपने तैनाती वाले जिले में कार्यभार ग्रहण करेंगे और इनका डेटा मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड होगा।
UP के चौदह शहरों में इक्कीस लाख घर मालिक नहीं दे रहे हाउस टैक्स। uttar pradesh के चौदह शहरों में सर्वे के दौरान करीब इक्कीस लाख ऐसे भवन स्वामियों को चिन्हित किया गया है जो सुविधाएं लेने के बाद भी गृह कर नहीं दे रहे। इन पर करीब एक हजार छिहत्तर दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए गृह कर की देनदारियां बनती हैं। नगर निगम अब ऐसे मकान मालिकों को नोटिस भेजकर गृह कर की वसूली करेंगे। विभाग को लगातार ये शिकायतें मिल रही थीं कि शहरी क्षेत्रों में बने सभी आवासीय व व्यावसायिक प्रतिष्ठानों से गृह कर की वसूली नहीं हो रही। इसके लिए प्रदेश के चौदह शहरों कानपुर, गोरखपुर, झांसी, मेरठ, फिरोजाबाद, अयोध्या, मथुरा, आगरा, गाजियाबाद, लखनऊ, प्रयागराज, सहारनपुर, मुरादाबाद व Bareilly में भौगोलिक सूचना प्रणाली से मैप तैयार कराते हुए स्थलीय सर्वे कराया गया है। परीक्षा की नई तिथि जारी, पंद्रह सोलह अक्टूबर को होगी परीक्षा। uttar pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने प्रारंभिक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे लाखों युवाओं के लिए खुशखबरी है। आयोग ने हाल ही में इस परीक्षा के लिए नई तिथियों का ऐलान किया। अब यह परीक्षा 15 और 16 अक्टूबर 2022 को होगी। ऐसे में अब मौका है उन सभी युवाओं के लिए जो अपनी तैयारी से संतुष्ट नहीं थे। वे अब अगले 60 दिनों में इस परीक्षा के लिए पक्की तैयारी कर सकते हैं। योगी का मास्टर प्लान तैयार, एक्सप्रेसवे से जुड़ेंगे गांव। योगी सरकार uttar pradesh के गांवों के विकास के लिए बड़ा कदम उठाने जा रही है। एक्सप्रेसवे के किनारे जहां इंडस्ट्री लगेगी, वहां गांव के लोगों से केवल विकास शुल्क लेकर जमीन आवंटित की जाएगी। जमीन आवंटन में ग्रामीणों को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके लिए सरकार सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम प्रोत्साहन नीति 2022 लाने जा रही है। इस नीति के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे और बड़े उद्योगों को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके साथ ही जिस ग्राम सभा की जमीन अधिग्रहण में ली जाएगी, वहां पांच से दस एकड़ जमीन उद्योग निदेशालय को निःशुल्क तौर पर ट्रांसफर की जाएगी। uttar pradesh विधवा पेंशन योजना के लिए महिलाएं कर सकती हैं ऑनलाइन आवेदन। uttar pradesh में योगी आदित्यनाथ सरकार जनता की सुविधाओं के लिए कई सरकारी योजनाओं की शुरुआत करती रहती है। इस कड़ी में सरकार ने विधवा महिलाओं के लिए भी एक योजना शुरू की, जिसका नाम विधवा पेंशन योजना है। इस योजना का लाभ राज्य की विधवा गरीब महिलाओं को दिया जाएगा। विधवा पेंशन स्कीम के तहत पाँच सौ रुपये हर माह सहायता राशि के तौर पर दी जाएगी। राज्य सरकार की इस योजना को शुरू करने की मुख्य वजह है जरूरतमंद आर्थिक रूप से गरीब महिलाओं को आर्थिक सहायता और वो अपना अच्छा जीवन यापन कर सकें। नोएडा की तरह गोरखपुर में होगा ट्रेड पार्क। uttar pradesh में गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण क्षेत्र उद्योगों के साथ व्यावसायिक गतिविधियों को बढ़ावा देते हुए ट्रेड व सेवा क्षेत्र का भी हब बनने जा रहा है। इसका जरिया होगा साठ एकड़ क्षेत्रफल में प्रस्तावित जिले का पहला व्यावसायिक पार्क। लॉन्च होने से पहले ही व्यावसायिक पार्क की योजना को लेकर कारोबारियों ने जबरदस्त उत्साह दिखाया। गीडा के आमंत्रण पर महज पंद्रह दिनों में सौ से अधिक लोगों ने होटलें, रेस्टोरेंट, हॉस्पिटल, शोरूम आदि के लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट पेश किया है।
UP में छोटे उद्योगों को लगेंगे पंख। uttar pradesh की अर्थव्यवस्था को 80 लाख करोड़ रुपए का आकार देने की मुहिम में जुटी योगी सरकार ने औद्योगिक निवेश को बढ़ावा देना अपनी शीर्ष प्राथमिकताओं में शामिल किया है। इसके लिए सरकार ने UP में अब तक का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट समिट अगले वर्ष आयोजित करने का फैसला किया। इस आयोजन के पहले औद्योगिक निवेश को बढ़ावा देने के लिए उद्योग, टेक्सटाइल, इलेक्ट्रॉनिक्स, फूड प्रोसेसिंग, पर्यटन सहित कई नीतियों में संशोधन किया जाएगा। इसी क्रम में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग लगाने के लिए उद्यमियों को योगी सरकार विशेष राहत देने जा रही है। परीक्षा में तीन दिन शेष, अब तक नहीं बने परीक्षा केंद्र। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएं तेरह अगस्त से शुरू होनी हैं, पर विश्वविद्यालय की तैयारी अभी तक पूरी नहीं। परीक्षाओं में केवल तीन दिन बचे हैं। अब तक न तो परीक्षा केंद्र ही निर्धारित हुए और न ही सभी छात्रों की परीक्षा फॉर्म ही भरे गए। मेरठ में लाखों की एनसीईआरटी की किताबों का जखीरा बरामद। मेरठ में सीओ ब्रह्मपुरी ने सूर्यापुरम कॉलोनी में एक मकान पर छापा मारकर एनसीईआरटी की किताबों का जखीरा बरामद किया। ये किताबें लाखों रुपए की बताई जा रही हैं। करीब छह लोगों को हिरासत में लिया गया है। सीओ ब्रह्मपुरी विवेक यादव को सूचना मिली कि सूर्यापुरम कॉलोनी में मकान में एनसीईआरटी की नकली किताबें तैयार हो रही हैं। उन्होंने टीम तैयार की और मकान की तलाश शुरू कर दी। कुछ घंटे में मकान मालिक को चिन्हित करते हुए पुलिस ने छापा मारा, जिससे वहां हड़कंप मच गया। अंग्रेजों भारत छोड़ो के दिन बीजेपी भगाओ की शुरुआत, बिहार पर akhilesh yadav का तंज। बिहार में तेजी से बदलते घटनाक्रम के बीच समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने भाजपा पर निशाना साधा। अखिलेश ने बिहार में एनडीए गठबंधन टूटने को बढ़िया शुरुआत कहा। अखिलेश ने कहा कि अंग्रेजों भारत छोड़ो के नारे वाले दिन बिहार से बीजेपी भगाओ का नारा आया, ये अच्छी शुरुआत है। बता दें कि बिहार में बीजेपी जेडीयू का गठबंधन टूट गया और नीतीश कुमार ने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। कॉलेज में सेल्फी लेना पड़ा महंगा, ढाई सौ छात्रों के फोन जब्त, मैनेजमेंट में लगाई ऐसी पाबंदी। जनपद संभल के कस्बा बबराला में कॉलेज प्रबंधन की पाबंदी के बावजूद कॉलेज में स्मार्टफोन लाकर सेल्फी लेना और फोटो खींचना छात्र छात्राओं को भारी पड़ गया। शिक्षकों ने सोमवार को छात्र छात्राओं को सामूहिक तलाशी लेकर ढाई सौ से अधिक स्मार्टफोन जब्त कर लिए। कॉलेज परिसर में फोटो खींचने और सेल्फी लेने जैसी शिकायतें मिलने के बाद बबराला के बाबूराम इंटर सिंह कॉलेज प्रशासन ने छात्र छात्राओं के कॉलेज में एंड्रॉयड फोन लेकर आने पर पाबंदी लगा दी थी। कॉलेज परिसर में कई छात्र छात्राएं फोटो खींचते, सेल्फी लेते नजर आए। इस पर शिक्षकों ने सभी छात्र छात्राओं को कॉलेज परिसर में इकट्ठा किया। रेलवे भर्ती बोर्ड सत्रह अगस्त से शुरू करेगा ग्रुप डी की परीक्षा। रेलवे भर्ती बोर्ड ने चरण एक की आरआरबी ग्रुप डी 2022 के लिए परीक्षा शहर और तारीख चेक करने का लिंक सक्रिय कर दिया। जिन उम्मीदवारों ने आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा 2022 के लिए आवेदन किया था, वो रीजनल आरआरबी की आधिकारिक साइट पर जाकर परीक्षा स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं। रेलवे बोर्ड पूर्व मध्य रेलवे, दक्षिण मध्य रेलवे और पश्चिम रेलवे में ग्रुप डी पदों पर भर्ती के लिए प्रथम चरण की परीक्षा 17 अगस्त से लेकर 25 अगस्त तक आयोजित करेगा।
पीडब्ल्यूडी तबादला धांधली में निलंबित अफसरों पर योगी सरकार का शिकंजा। लोक निर्माण विभाग तबादला धांधली को लेकर योगी सरकार की सख्ती का असर दिख रहा है। जांच की प्रक्रिया तेज हो गई। जांच अधिकारी UP पावर ट्रांसमिशन लिमिटेड के एमडी पी गुरु प्रसाद ने निलंबित चल रहे तत्कालीन विभाग के अध्यक्ष मनोज कुमार गुप्ता सहित सभी पांच आरोपियों को आरोप पत्र दे दिए। निर्धारित कोटा से अधिक तबादले का प्रस्ताव भेजने व तबादला करने के साथ ही सालों से एक ही स्थान पर तैनात अभियंताओं का तबादला नहीं करने के आरोप लगाए गए हैं। देश की पहली रीजनल रेल ने भरी रफ्तार, दिल्ली से मेरठ तक किया पहला सफर। वेस्ट UP के साथ देशवासियों के लिए अच्छी खबर है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मेरठ में भारत की पहली रीजनल मेट्रो ट्रेन सेवा को हरी झंडी दे दी। इससे भी बड़ी खबर यह है कि इस सेवा का विस्तार दिल्ली तक कर दिया गया। साफ शब्दों में अगर कहा जाए तो दिल्ली, गाजियाबाद और मेरठ के बीच भारत की पहली क्षेत्रीय रेल को मंजूरी मिली। विशेषज्ञों के अनुसार यह high speed train high frequency platform पर दौड़ेगी। इस ट्रेन का सफर आरामदायक होने के साथ साथ सुरक्षित होगा। ये सेवा पूरी तरह से पर्यावरण फ्रेंडली होगी और बयासी किलोमीटर के सफर को महज एक घंटे में तय कर लेगी। कृष्ण जन्मस्थान ईदगाह प्रकरण 26 अगस्त को होगी अगली सुनवाई। श्री कृष्ण जन्मस्थान और ईदगाह प्रकरण मामले की अगली सुनवाई 26 अगस्त को होगी। सिविल जज सीनियर डिवीजन की अदालत में हुई सुनवाई के दौरान सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने वादी पक्ष से दावे की कॉपी मांगी। वहीं लखनऊ के वकील शैलेंद्र सिंह द्वारा दायर बयानवे सीपीसी में सुनवाई के लिए अदालत ने आज 11 अगस्त का दिन तय किया है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।